एवरीथिंग Shyam में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। ये देखिए B.A पार्ट 1 का जो है अब जो कर दिया है 2021 से जो एग्जाम होगा फर्स्ट पार्ट का, उसमें OBJECTIVE कर दिया है। सब्सिडी पेपर जितना भी होगा सब में OBJECTIVE होगा, ठीक है। तो ये जो है जिसका सब्सिडी पेपर HISTORY होगा, ठीक है, तो उसके लिए जो objective question है इसमें लगभग साढ़े तीन सौ क्वेश्चन के आसपास दिया गया है। तो एक एक सौ क्वेश्चन का हम डिस्कशन करेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आप बार बार देखिएगा, जिसके कारण आपको याद हो जाएगा, एग्जाम में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो चलिए हम सबसे पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा। यहाँ देखिए एक सौ क्वेश्चन एक सौ एक से शुरू कर रहे हैं, क्योंकि एक से एक से एक सौ तक क्वेश्चन है जो हम फर्स्ट वीडियो में बना दिए हैं, तो उसको आप देख लीजिएगा, नहीं देखे हैं तो ठीक है। और ये जो सिलेबस है आपका, जो सिलेबस है बुक का सिलेबस जो है फर्स्ट पार्ट का, उसी से OBJECTIVE बनाया गया है। तो ये जो है हंड्रेड परसेंट आपको मिलने की चांस बनता है, इसलिए आप इसको बार बार देखिए और ध्यान रखिए, ठीक है दोस्तों। चलिए हम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हड़प्पाकालीन स्थल सामुद्रिक गतिविधि से नहीं जुड़ा था? तो ये जो था देश देसलपुर जो था सामुद्रिक गतिविधि से नहीं जुड़ा था। सबसे पहले देखिए ऑप्शन कौन कौन सा जुड़ा था, यानी समुद्र से कौन सा नहीं जुड़ा था। तो ये जो है देसलपुर जो था समुद्र से नहीं जुड़ा था, हड़प्पाकालीन स्थल ये भी है देसलपुर। इसके बाद है आप देख लीजिए जो नहीं जुड़ा था तो जुड़ा होगा कौन कौन सा, तो लोथल जो था गुजरात में जो एक बंदरगाह था, तो बंदरगाह कहाँ होता है, तो समुद्र के तट पर होता है, तो ये जो हो गया जुड़ा हुआ था। इसके बाद है बालाकोट, बालाकोट भी जुड़ा हुआ था और सोख्ताकोप भी जुड़ा था। ये तीनों जो है बंदरगाह के रूप में था, इसलिए ये समुद्र से जुड़ा हुआ था, ठीक है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन वेदों का अंग नहीं था? तो वेदों का अंग जो था पुराण जो था वेदों का अंग नहीं था, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। वेदों का अंग कौन था नहीं था, तो पुराण नहीं था। इसके बाद है बुद्ध का जन्म कब हुआ है? तो बुद्ध का जो जन्म हुआ है पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में जो है बुद्ध का जन्म हुआ है। कहाँ? तो लुम्बिनी, कहाँ? तो नेपाल में हुआ है। इसके बाद है प्रारंभिक वैदिक कालीन सभ्यता का उल्लेख किस वेद में हुआ है? तो प्रारंभिक जो है वैदिक कालीन युगीन सभ्यता का जो उल्लेख है वो जो है ऋग्वेद में है, इसको ध्यान रखना है किस में है, ऋग्वेद में है। इसके बाद है वेदांगों की संख्या कितनी है? तो वेदांगों की संख्या कितना है, तो छः गो है। वेदांग की संख्या कितना है, तो छः गो, याद रखना है। देख लीजिए आपको एक ट्रिक बता रहे हैं, वेदांग में कितना अक्षर है, तो ती-, तीन अक्षर है, इसको दुगुना कर दिए तो कितना हो जाएगा छः। तो वेदांग में सं-, वेदांगों की संख्या कितना है, तो छः हो जाएगा। इसके बाद है प्राचीन भारत में द्वितीय नगरीकरण कब हुआ है? तो प्राचीन भारत में द्वितीय नगरीकरण जो हुआ था उत्तर वैदिक काल में हुआ था। प्राचीन भारत में द्वितीय नगरीकरण कब हुआ था? तो उत्तर वैदिक काल में हुआ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन, जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी थे। जैन धर्म के अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी थे। इसका जो चिन्ह था महावीर स्वामी का, महावीर स्वामी का जो, जो सिंह था, सबका चिन्ह था अलग अलग, तो महावीर स्वामी का जो था सिंह था इसका चिन्ह।
मतलब शेर जो होता है। इसके बाद है कलिंग युद्ध का अशोक पर क्या प्रभाव पड़ा? तो ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। कलिंग युद्ध का अशोक पर क्या प्रभाव पड़ा? तो अशोक ने युद्ध नीति का त्याग कर दिया, यानी युद्ध से संन्यास ले लिया और धार्मिक जीवन बिताने लगे, इसलिए इसका आंसर दो हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? तो कुज कुजूल कडफिसेसस था। कुषाण वंश का जो शासक था कुजूल कडफिसेसस था। इसके बाद कह रहा है सिंधुवासियों ने प्रमुख, सिंधुवासियों के प्रमुख देवता कौन थे? तो सिंधुवासी के जो प्रमुख देवता थे शिव भगवान थे। सिंधु, सिंधुवासी का जो प्रमुख देवता थे कौन थे? शिव भगवान थे, सिंधु घाटी सभ्यता का। इसके बाद है पंचतंत्र की रचना किसने की है? तो पंचतंत्र की रचना जो की है विष्णु शर्मा ने की है। पंचतंत्र जो एक किताब है उसकी रचना किसने की है? तो विष्णु शर्मा ने की है, इसको ध्यान रखना है। इसके बाद है सेलुकस किस भारतीय राजा द्वारा पराजित हुआ था? तो सेलुकस जो निकेटर था वो जो है चंद्रगुप्त मौर्य द्वारा पराजित हुए थे। इसके बाद अगला क्वेश्चन, ध्रुव देवी माता थी, ध्रुव देवी माता किसकी थी? तो ये जो था कुमार गुप्त की माता थी। ध्रुव देवी यानी ध्रुवा देवी किस, ध्रुवा देवी थी किसकी माता? तो कुमार गुप्त की माता थी। इसके बाद है राजा राज राजेश्वर मंदिर का निर्माण कराया गया था। राज राजेश्वर मंदिर का जो निर्माण कराया गया था राजा राजराज प्रथम के द्वारा। राज राजेश्वर मंदिर का जो निर्माण कराया गया था राज राजा प्रथम के द्वारा। देखिए यहाँ राज है फिर रा आ गया, राज रा, इसीलिए याद रखना है राज और रा, फिर यानी राज रा, राज राजा प्रथम के द्वारा है किस मंदिर का निर्माण कराया गया है? तो राज राजेश्वर मंदिर का निर्माण कराया गया, इसीलिए इसको ध्यान रखना है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, जीवक कौन था? तो जीवक जो था एक चिकित्सक था जो बौद्ध जो है जब बुद्ध बीमार पड़ गए थे इसको भेजा गया था उसके सेवा करने के लिए। इसके बाद है उत्तरी भारत का अंतिम शासक किसे कहा गया है? तो जो हर्ष, हर्षवर्धन को कहा गया है। यहाँ हर्ष लिखा है तो ये हर्षवर्धन हो जाएगा। उत्तरी भारत का अंतिम शासक किसे कहा गया है? तो हर्षवर्धन को कहा, यानी हर्ष को कहा गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है सूत्र साहित्य विभाजित है। सूत्र साहित्य विभाजित है किसमें? तो तीन भागों में। सूत्र साहित्य कितने भागों में विभाजित है? तो तीन में। इसके बाद है वैदिक कालीन धार्मिक साहित्य का उदाहरण है। वैदिक कालीन धार्मिक साहित्य का उदाहरण क्या हो जाएगा? तो रामायण और महाभारत जो है दो महाकाव्य है। हिंदू धर्म में जो है दो महाकाव्य है, कौन कौन था? तो रामायण और महाभारत। तो यहाँ जो क्वेश्चन कर रहा है वैदिक कालीन धार्मिक साहित्य का उदाहरण क्या है? तो रामायण और महाभारत है। इसके बाद है बौद्धों के प्राचीन धार्मिक ग्रंथ को क्या कहते हैं? बौद्ध का जो प्राचीन धार्मिक ग्रंथ है वो त्रिपिटक है, ठीक है, इसको ध्यान रखना है। बौद्धों को जो प्राचीन धार्मिक ग्रंथ जो है त्रिपिटक है। तो सीधा क्वेश्चन पूछेगा त्रिपिटक का संबंध किस धर्म से है? तो बौद्ध से। इस तरह से आपको याद रखना है।
इसके बाद है पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या जो है अट्ठारह है, इसको याद रखना है। पुराणों की संख्या कितना है? तो अट्ठारह है। इसके बाद है सिंधु घाटी सभ्यता के अवसान के बाद भारत में किस सभ्यता का पदार्पण हुआ? यह सिंधु घाटी जो खत्म हो गया, इसके बाद जो है भारत में ऋग्वैदिक सभ्यता आया। सिंधु घाटी सभ्यता के बाद जो सभ्यता आया है वो ऋग्वैदिक सभ्यता है। इसके बाद है वैदिक काल में परिवार होते थे, किस प्रकार के परिवार होते थे? तो पितृसत्तात्मक होते थे। वैदिक काल में जो है परिवार जो है पितृसत्तात्मक होते थे। इसके बाद है वैदिक आर्यों की जीविका का मुख्य आधार क्या था? तो ये जो था पशुपालन था। वैदिक आर्यों का जो है जीविका मुख्य आधार था पशुपालन, यानी पशु तशु चराते थे। इसके बाद है वैदिक आर्यों का धार्मिक जीवन क्या था? तो धार्मिक जीवन था सरल और आडंब आडंबर रहीन, मतलब सरल था और आडंबर रहीन था। इसके बाद कह रहा है गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था नेपाल में हुआ था, ठीक है। गौतम बुद्ध का जो जन्म हुआ था कहाँ? तो नेपाल में हुआ था, लुम्बिनी में। इसके बाद है महावीर जैनों के तीर्थकर थे, तो कौमा केमा तीर्थकर था? तो चौबीसवां तीर्थकर थे, ठीक है। जैन धर्म से संबंधित है महावीर और कौन सा तीर्थकर थे? तो चौबीसवां तीर्थकर थे। इसके बाद है महावीर का जन्म हुआ था, कहाँ पे महावीर का जन्म हुआ था? तो 540 ईसा पूर्व में जो है महावीर का जन्म हुआ था। इसके बाद है जैनी किसकी पूजा करते थे? जैन धर्म का है जो किसका पूजा करते थे? तो तीर्थकरों की पूजा करते थे। जैन धर्म का जो आदमी सब जो होता है वो किसका पूजा करते थे? तो तीर्थकरों का पूजा करते हैं। इसके बाद है अगला क्वेश्चन देख लीजिए, एक राष्ट्र के लिए कौन सा यज्ञ उत्तर वैदिक काल में प्रचलित था? एक राष्ट्र के लिए कौन सा यज्ञ जो होता है, जिसको हम हम लोग यज्ञ कहते हैं, यज्ञ जो था उत्तर वैदिक काल में प्रचलित था, तो ये जो है अश्वमेघ यज्ञ था, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन कर रहा है, उत्तर वैदिक काल में राज्य की आय का कौन सा भाग राजा को प्राप्त होता था? यानी उत्तर वैदिक काल में जो था, जो वहाँ कर जो देते थे राजा को, कितना देते थे? तो छठा भाग देते थे, यानी एक भाग में आपको छ, एक में से छठा भाग देना होता था राजा को कर के रूप में। इसके बाद है कनिष्क प्रथम कुषाण वंश का राजा था, ठीक है। ये कौन सा राजा था? तो तीसरे नंबर का राजा था। कनिष्क जो है कुषाण वंश के कितने राजा थे? तीसरे मतलब क्रम के राजा थे। देखिए कनिष्क में अगर सौ को आधा आधा हो गया तो एक मान लीजिए इसको, तो ये तीन अक्षर का हो गया, इसलिए ये तीसरे क्रम का था। कौन? कनिष्क। इस तरह से आपको बता रहे हैं। इसके बाद अजंता की चित्रकारी किस काल की देन है? तो अजंता की जो चित्रकारी है ये गुप्त काल की देन है, ठीक है। अजंता की चित्रकारी किस काल की देन है? तो गुप्त काल के। देखिए यहाँ तो लगा है लास्ट में, तो यहाँ भी तो लगेगा। तो अजंता की चित्रकारी किस काल की देन है? तो गुप्त काल की। इसके बाद गुप्त काल कैसा काल था? तो गुप्त काल जो था परिपक्वता का काल था, प्रौढ़ता का काल था और पूर्णता का काल था, यानी ये इनमें से उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन कर रहा है, निम्नलिखित में से गोरी की विशेषता थी। गोरी की विशेषता क्या थी? तो ये जो था बड़े भाई का उत्तराधिकारी तथा भक्त था और सुंदर तथा अशिक्षित था, यानी इसका आंसर ग हो जाएगा। ये क्वेश्चन पीछे भी पूछा गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, चालुक्य की राजधानी कहाँ थी? तो चालुक्य की राजधानी जो थी वातापी थी। इसके बाद कह रहा है कल्याणी के चालुक्य का राजवंश स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है? तो ये जो है तैलप द्वितीय को जाता है। कल्याणी के चालुक्य की राजवंश स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है? तैलप द्वितीय को जाता है। इसके बाद है वातापी के चालुक्य के राजवंश का संस्थापक कौन था? तो ये जो था जयसिंह था। वातापी के चालुक्य के राजवंश का संस्थापक कौन था? तो ये जयसिंह था। इसके बाद है अगला क्वेश्चन देख लीजिए, किसके किसके राज्य काल में परिवर्तित हिंदू धर्म की पुनः स्थापना हुई? तो ये जो है राजपूत का, राजपूत जब आए हर्षवर्धन के बाद, मृत्यु के बाद जो राजपूत आए तब वो क्या हुआ, पुनः हिंदू धर्म की स्थापना हुई। इसके बाद कह रहा है ह्वेन सांग कौन थे? तो ह्वेन सांग जो था एक चौनी चीनी बौद्ध भिक्षुक था। इसके बाद हर्ष कौन था? तो हर्ष जो था इसका उपरोक्त सभी हो जाएगा, ये क्वेश्चन सब पहले भी आ गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, हर्षवर्धन की तुलना किससे की जाती है? तो ये क्वेश्चन पहले भी आ गया है, अशोक और अशोक और समुद्रगुप्त से इसकी तुलना की जाती है। हर्षवर्धन का दरबारी कवि कौन था? तो बाणभट्ट था। ये भी क्वेश्चन पहले आ गए हैं, बार बार रिपीट कर रहा है क्वेश्चन। इसके बाद गुप्त साम्राज्य के पतन का कारण क्या था? तो ये जो था उपरोक्त सभी था, स्कंदगुप्त की मृत्यु, आरोग्य उत्तराधिकारी और हूणों का आक्रमण, ये इस, ये भी क्वेश्चन रिपीट है, इसलिए इसका आंसर डी हो जाएगा। फाहियान कौन था? तो फाहियान था एक चीनी बौद्ध यात्री था, ये सब क्वेश्चन रिपीट है। चंद्रगुप्त द्वितीय किसका पुत्र था? तो ये जो था समुद्रगुप्त का पुत्र था। इसके बाद है रामगुप्त किसका पुत्र था? तो ये था रामगुप्त जो था समुद्रगुप्त का पुत्र था, ठीक है। कह रहा है चंद्रगुप्त द्वितीय किसका पुत्र था? तो समुद्रगुप्त का। और रामगुप्त किसका पुत्र था? तो समुद्रगुप्त का पुत्र था। इसके बाद है ब्राह्मण ग्रंथ क्या है? तो ब्राह्मण ग्रंथ जो है वेदों का एक टीका है। ब्राह्मण ग्रंथ क्या होता है? तो वेदों का एक टीका होता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, आशंक आशक आशक्य से किस युग की जानकारी मिलती है? तो आशक्य से किस युग की जानकारी मिलती है? उत्तर वैदिक काल की जानकारी मिलती है। इसके बाद है धर्मशास्त्र का इतिहास के लेखक कौन है? धर्मशास्त्र का इतिहास के लेखक कौन है? तो ये जो है डॉक्टर पी बी कागो है, इसको ध्यान रखना है। धर्मशास्त्र का इतिहास के लेखक कौन है? तो डॉक्टर पी बी कागो है। इसके बाद है अगला क्वेश्चन, महाभारत में कितने अध्याय यानी पर्व है? महाभारत में जो है अट्ठारह पर्व या अध्याय है। महाभारत में कितने अध्याय या पर्व है? तो ये जो है अट्ठारह है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, पुराणों का रचना काल है। पुराणों का रचना काल क्या है? तो ये जो है छठी ईसा पूर्व जो है पुराणों का रचना काल है। इसके बाद है किसे मानव समाज की आदिम व्यवस्था का इतिहास माना जाता है? तो ये जो है प्राक इतिहास को। किसे मानव समाज की आदिम व्यवस्था का इतिहास माना जाता है? तो प्राक इतिहास का। इसके बाद मोहनजोदड़ो नगरों की विशेषता क्या थी? तो ये जो था सार्वजनिक स्नानागार एवं हम्माम। इसके बाद है निवास गृह एवं विशाल भवन, तो ये दोनों हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा क और ग, मोहनजोदड़ो नगर की विशेषता था। इसके बाद है हड़प्पा संस्कृति की प्रमुख उपज क्या थी? तो ये जो था हड़प्पा क्या गेहूँ था। हड़प्पा संस्कृति की प्रमुख उपज क्या थी? तो गेहूँ था। इसके बाद कह रहा है इनमें से कौन सा वर्ग मोहनजोदड़ो के खंडहरों से नहीं मिला है? तो ये जो है देख लीजिए सैनिक वर्ग जो है ये नहीं मिले हैं मोहनजोदड़ो के खंडहरों से। क्या सब मिले हैं? तो शिक्षित वर्ग मिले हैं, व्यापारिक वर्ग मिले हैं और श्रमिक वर्ग मिले हैं मोहनजोदड़ो के खंडहरों से। इसके बाद अगला क्वेश्चन, सिंधु सभ्यता में किसकी पूजा की जाती थी? तो मातृ देवी की पूजा की जाती थी, यानी इसका आंसर जो हो जाएगा घ हो जाएगा। सिंधु सभ्यता के रचयिता कौन थे? तो ये थे सुमेरियन थे। सिंधु सभ्यता के रचयिता कौन थे? तो सुमेरियन थे। इसके बाद है सिंधु सभ्यता का पतन का कारण क्या था? तो ये जो हो गया बाढ़ माना जाता है। सबसे सटीक जो है बाढ़ को ज़्यादा प्राथमिकता दिया गया है, जो बाढ़ के कारण ही सिंधु सभ्यता का पतन हो गया है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, लोथल की सभ्यता, लोथल की सभ्यता है किस प्रकार की? तो इसका हो जाएगा हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बाद की थी और जो है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से निम्न थी। लोथल की जो सभ्यता है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के बाद की थी और हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से निम्न थी। इसके बाद है भारतीय इतिहास जानने का स्रोत क्या होता है? तो ये देखिए साहित्य होता है, पुरातत्व होता है और यात्रियों का विवरण होता है, यानी इसका आंसर हो जाएगा डी। इसके बाद अगला क्वेश्चन कह रहा है सूत्र साहित्य विभाजित है। सूत्र साहित्य जो है तीन भागों में विभाजित है। सूत्र साहित्य कितने भागों में विभाजित है? तो तीन भागों में। इसके बाद वैदिक कालीन धार्मिक साहित्य का उदाहरण है, तो वैदिक कालीन धार्मिक साहित्य का जो उदाहरण क्या है? तो इसका हो जाएगा रामायण और महाभारत। ये क्वेश्चन भी रिपीट किया है। इसके बाद है बौद्धों के प्राचीन धार्मिक ग्रंथ को क्या कहते हैं? तो त्रिपिटक कहते हैं। त्रिपिटक किस धर्म से संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से। इसके बाद है अर्थशास्त्र पुस्तक पुस्तक का रचयिता कौन है? तो कौटिल्य, जिसको विष्णुगुप्त या चाणक्य कहा जाता है। यानी कौटिल्य का तीन नाम है, कौटिल्य एक हो गया, विष्णुगुप्त हो गया और चाणक्य, यानी तीन नाम है। इसके बाद फाहियान किसके शासनकाल में भारत आया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में फाहियान भारत आए थे। इसके बाद है सबसे प्राचीनतम शिलालेख किसका है? तो ये जो है पृथ्वीराज रासो का सबसे, ये देखिए इसका आंसर जो है गलत लिया गया है, ठीक है। सबसे प्राचीनतम शिलालेख किसका है? तो पृथ्वीराज चौहान का नहीं होगा, ये गलत आंसर है। इसका आंसर हो जाएगा अशोक, ए नंबर हो जाएगा। इसके बाद है सिंधु सभ्यता के अवसान के बाद भारत में किस सभ्यता का पदार्पण हुआ है? तो ऋग्वैदिक सभ्यता का हुआ है, ठीक है। सिंधु सभ्यता के बाद आसमान के बाद भारत में किस सभ्यता का पदार्पण हुआ है? तो ऋग्वैदिक सभ्यता। सिंधु सभ्यता के बाद इसमें ऋग्वैदिक नहीं होना चाहिए, इसमें उत्तर वैदिक होना चाहिए, ठीक है। ये क्वेश्चन पीछे भी है, इसको देख लीजिएगा। इसके बाद है वैदिक काल में परिवार होते थे। वैदिक काल में परिवार क्या होते थे? तो मातृसत्तात्मक होते थे।
इसके बाद है किस घटना के बाद अशोक का हृदय परिवर्तन हुआ? तो ये जो है कलिंग युद्ध हुआ था कब? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। तो तब ये ईसा पूर्व है, ये ईस्वी नहीं है, ईसा पूर्व है, इसको ध्यान रखना है। इसके बाद जो इतना नरसंहार हुआ था इसलिए जो है हृदय परिवर्तन हो गया था अशोक का। इसके बाद है चंद्रगुप्त विक्रमादित्य किसका पुत्र था? तो ये जो है समुद्रगुप्त का पुत्र था। इसके बाद है चोल शासन की अद्वितीय विशेषता क्या थी? तो चोल शासन की अद्वितीय विशेषता थी ग्राम स्वायत्तता, इसको ध्यान रखना है। चोल शासन की अद्वितीय विशेषता थी ग्राम स्वायत्तता। इसके बाद है चोल शासन की स्थापना किस शताब्दी में हुई है? तो नौवीं शताब्दी में हुई है। इसके बाद है जनमेजय किसका पुत्र था? तो जनमेजय जो था परीक्षित का पुत्र था। जनमेजय किसका पुत्र था? परीक्षित का पुत्र था। इसके बाद है राजा जनक किस राज किस राज्य के राजा थे? तो ये जो थे विदेह के राजा थे। इसके बाद है एक राष्ट्र के लिए कौन सा यज्ञ उत्तर वैदिक काल में प्रचलित था? तो ये जो है अश्वमेघ यज्ञ जो था सबसे ज़्यादा प्रचलित है, अश्वमेघ यज्ञ। इसके बाद है उत्तर वैदिक काल में राज्य की आय का कौन सा भाग राजा को प्राप्त होता था? तो ये जो है छठा भाग यानी एक बटा छः भाग जो है राजा को आय के रूप में प्राप्त होता था। इसके बाद है मोहम्मद बिन कासिम कौन था? तो ये जो था हज्जाज का सेनापति था। मोहम्मद बिन कासिम तो कहाँ था? तो हज्जाज का सेनापति था। इसके बाद है मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर कब आक्रमण किया है? तो 712 ईस्वी में आक्रमण किया है। इसके बाद इनमें से कौन सा गुण समुद्रगुप्त के थे? तो समुद्रगुप्त के जो गुण थे उपरोक्त में से सब हो जाएगा, यानी विजेता और शासक का निर्माता, साहित्य, साहित्यानुरागी और धार्मिक सहिष्णुता, यानी इसमें सभी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारत पर सिकंदर के आक्रमण का क्या प्रभाव पड़ा? तो ये जो था क्षण भंगुर हो गया था, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, भारत और यूनानियों के बीच संस्कृति का आदान प्रदान था किस प्रकार के? तो ये था दो तरफा था, यानी दोनों तरफ से आदान प्रदान होता था संस्कृति का। इसके बाद है सिकंदर के आक्रमण के बाद भारत का प्रथम शासक था कौन था? तो ये था चंद्रगुप्त मौर्य। सिकंदर के आक्रमण के बाद भारत का प्रथम शासक कौन बना था? तो चंद्रगुप्त मौर्य था। इसके बाद है कौटिल्य किस राजा की राजमंत्री था? तो ये जो था चंद्रगुप्त मौर्य का चंद्रगुप्त मौर्य का जो था राजमंत्री था। इसके बाद है सैंधव घाटी सभ्यता की खोज किसने की है? तो सैंधव घाटी सभ्यता की खोज जो है राखल दास बनर्जी ने किया है। इसके बाद ऋग्वैदिक लोगों को सर्वाधिक लोकप्रिय देवता कौन था? तो ये जो था इंद्र था। ऋग्वैदिक लोगों के सर्वाधिक लोकप्रिय देवता तो जो, जो थे ये इंद्र थे। इसके बाद है पुरुष सूक्त ऋग्वेद के किस मंडल से संबंधित है? तो ये जो है दसम मंडल से। पुरुष सूक्त ऋग्वेद ऋग्वेद के किस मंडल से संबंधित है? तो ये जो था दसवां मंडल से है, ठीक है। इसके बाद है याद, याद रखना है हर्षवर्धन का विख्यात शासक कौन था? हर्षवर्धन का विख्यात शासक कौन था?
सॉरी हर्षवर्धन नहीं है, हर्यक वंश है, हर्षवर्धन का है, सॉरी है। इसके बाद हर्यक वंश का विख्यात शासक कौन था? तो ये जो था बिंदुसार था। हर हर्यक वंश का विख्यात शासक कौन था? तो बिंदुसार था। इसके बाद है बुद्ध का जन्म हुआ था, बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये जो होगा इनमें से कोई नहीं, बुद्ध का जो जन्म हुआ था नेपाल में हुआ था, लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। इसके बाद है इसका जो आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। कौटिल्य का वास्तविक नाम क्या था? तो कौटिल्य का वास्तविक नाम जो था विष्णुगुप्त है, ठीक है। कौटिल्य का वास्तविक नाम जो क्या है तो विष्णुगुप्त है, इसको ध्यान रखना है। इसके बाद है सिक्कों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो सिक्कों के अध्ययन को जो सिक्कों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो मुद्रा शास्त्र कहते हैं। सिक्कों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो मुद्रा शास्त्र कहते हैं। इसके बाद महात्मा बुद्ध थे एक, महात्मा बुद्ध क्या थे? एक तो क्षत्रिय थे। महात्मा बुद्ध जो थे एक क्षत्रिय थे। इसके बाद है तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था, कहाँ हुआ था? तो ये जो है हर्ष के शासनकाल में हुआ था। तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में हुआ था। सॉरी, तृतीय बौद्ध संगति का शासनकाल जो था हर्षवर्धन नहीं होगा, अशोक के शासनकाल में हुआ था। <clears throat> तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन जो हुआ था अशोक के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। तृतीय बौद्ध संगति का शासनकाल जो है अशोक के शासनकाल, हर्षवर्धन है, ये गलत हो गया, गलत बता दिए हैं, इसका आंसर एक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है प्राचीन भारत में पहला नगरीकरण कब हुआ था? तो प्राचीन भारत में पहला नगरीकरण सिंधु घाटी सभ्यता काल में हुआ था। इसके बाद हड़प्पा कहाँ अवस्थित है? तो हड़प्पा जो है सिंधु घाटी में अवस्थित है। हड़प्पा जो है सिंधु घाटी में अवस्थित है। इसके बाद ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो ऋग्वेद में जो है दस मंडल है। ऋग्वेद में कितने मंडल है? तो दस मंडल। इसके बाद है सामवेद निम्नलिखित में से किस लिए जाना जाता है? तो जो सामवेद है यह है संगीत के लिए जाना जाता है। सौ से सामवेद और सौ से संगीत, इस तरह से आप याद रखना है। सामवेद जो है संगीत के लिए जाना जाता है। इसके बाद मगध की पहली राजधानी कहाँ थी? तो मगध की पहली राजधानी जो थी यहाँ मगध की पहली राजधानी जो थी राजगृह या गिरिव्रज है। इसमें जो आंसर लिया है क लिया है, ये चंपा नहीं होगा। मगध की पहली राजधानी राजगृह या गिरिव्रज थी। इसका आंसर जो हो जाएगा घ हो जाएगा। इसका जो आंसर क लिया है ये गलत है, इसको आप बना लीजिएगा घ, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन, मेगास्थनीज किसके समय में भारत आया था? तो मेगास्थनीज जो था चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में जो है भारत है। इस तरह से 100 क्वेश्चन हो गया, ये 200 क्वेश्चन हो गया, और इससे आगे क्वेश्चन जो है हम दूसरा वीडियो में लेके आएँगे, ठीक है दोस्तों। इसको बार बार देखिए, जिसके कारण आपका एक भी ऑब्जेक्टिव जो है एग्जाम में छूटे नहीं है। और इसमें जो जितना क्वेश्चन बताए हैं सारा करेक्शन करके बताया गया है। इसमें जो कुछ आंसर जो ले लिया गया है मिस्टेक से गलती ले गया, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।